नमस्कार, आभार, अभिनंदन, स्वागत आप सभी का। हेलो Money9, मेरा सवाल है मैं हूं विपुल सिंह। और लगातार 2 दिन की गिरावट के बाद, बल्कि कह सकते हैं बड़ी गिरावट के बाद, जिस तरीके की सेलिंग देखने को मिल रही थी और बातें होने लगी थी क्या अब जो है बाजार के अंदर 19,200 के भी स्तर देखने को मिलेंगे या उससे भी नीचे जाएगा। आज रिकवरी अच्छी देखने को मिल रही है, बाजार में अच्छी खरीदारी देखने को मिल रही है। 19,521 ये बाजार निफ्टी की ओपनिंग रही। उसके बाद से आज का जो इंटरडे हाई रहा वो है 19,577 का। हालांकि बीच में फिर बाजार एक बार लुढ़कता हुआ दिखाई दिया था और 19,500 के नीचे भी गया निफ्टी और 19,487 का लो बना। लेकिन अभी हम देख रहे हैं 102 अंकों की मजबूती देखने को मिल रही है निफ्टी के अंदर, 19,538 का स्तर देखने को मिल रहा है। एडवांस डिक्लाइन रेशियो भी आज बुल्स हावी दिखाई दे रहे हैं। 31 शेयर ऐसे हैं निफ्टी में जहां की बढ़त देखने को मिल रही है और 19 शेयर ऐसे हैं जहां पर कि हम देख रहे हैं दबाव देखने को मिल रहा है। अब सवाल यही है कि आज की जो रिकवरी है वो कितनी टिकाऊ है, ये महज सिर्फ एक छलावा है या यहाँ से मान के चलें कि बाजार अब कम से कम 20,000 तक की रैली देखने को मिल सकती है। क्या रणनीति होनी चाहिए आपकी? इसके साथ साथ खबरों वाले शेयर काफ़ी ज़्यादा हैं और उनमें काफ़ी सारी उसके चलते मोमेंटम देखने को मिल रहा है। क्या रणनीति आपकी होनी चाहिए? साथ ही साथ वाह क्या आईपीओ है में आज कुछ एक आईपीओ ऐसे हैं जिनका कि आखिरी दिन है, क्या आपको अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, सब्सक्रिप्शन के आंकड़े क्या करें, ये तमाम चीज़ों के जवाब अगले एक घंटे में आपको मिलेंगे। और साथ ही साथ हमारा खास सेगमेंट चुन चुन के, जिसमें कि हमारे आज के एक्सपर्ट आपको अपनी रिसर्च के मुताबिक बेहतरीन चुनिंदा शेयर जो है वो आपको रिकमेंड करेंगे। लेकिन सबसे पहले आपको रूबरू करा देते हैं आज के हमारे खास मेहमान से। हमारे साथ मौजूद हैं अविनाश गोरक्षकर जी। अविनाश जी, बहुत बहुत आभार, अभिनंदन, स्वागत आज के इस चर्चा में शामिल होने के लिए। सबसे पहले तो सर आपसे जानना चाहेंगे, आप कैसे देख रहे हैं इस बाज़ार को और ये जो गिरावट रही इसे आप एक मौका मान रहे हैं या फिर जैसा तमाम लोग कह रहे हैं काफ़ी महंगे हो चुके हैं बाज़ार, थोड़ा सा करेक्शन जो है वो हो सकता है अभी 19,000 के नीचे भी निफ्टी जाता दिखाई दे, 18,800 की कुछ लोग बात कर रहे हैं, आप कितने सहमत हैं इससे?
पहले तो गुड आफ्टरनून विपुल। देखिए, पहले बात तो मैं बता दूं कि आज बहुत दिनों के बिकवाली के बाद आज मार्केट ने एक अच्छा बाउंस बैक दिखा है, तो ये क्लियर सिग्नल है कि थोड़ी बहुत वैल्यू बाइंग अभी शुरू हो चुकी है और अभी जो नतीजों का सीजन बहुत ही जल्द शुरू होने वाला है, तो मार्केट अभी क्वार्टरली अर्निंग सीजन का इंतजार कर रही है।
जी
मेरे ख्याल से ब्रॉडर इंडेक्स की बात करें तो मुझे लग रहा है कि 19,500 19,600 का जो लेवल है वो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। और अगर हमको आगे 20,000 का लेवल को जाना है तो कंपनीज के नतीजे अगर अच्छे होते हैं, उम्मीद से बेहतर आते हैं, तो इसमें कोई डाउट नहीं कि देखिए ये जो बिकवाली आई है ज्यादातर FIIs की बिकवाली के कारण आया, रुपया वीक हो चुका है, इन्फ्लेशन के कंसर्न्स बढ़े थे, तो थोड़ा बहुत मुनाफा वसूली जो था वो मेरे ख्याल से मार्केट्स को थोड़ा सा हेल्दी भी इसने किया है।
जी।
और बहुत छोटे समय में आपको भी पता होगा कि अप्रैल से जो मार्केट में तेजी आई है वो बहुत ही छोटे समय में हमने बहुत भयंकर तेजी देखी। तो ये सब कहने के बाद मैं यही कहूंगा कि अभी भी इन्वेस्टमेंट के काफी मौके हैं, स्टॉक स्पेसिफिक अप्रोच लेके काम, तो उस हिसाब से काम करिए। मेरे ख्याल से मार्केट्स में आपको क्वार्टरली रिजल्ट्स के बाद कमेंट्रीज आएगी, रिजल्ट्स आएंगे, तो उसके बाद आपको अच्छे मौके मिलेंगे। तो इसमें कोई घबराने की बात नहीं है, ये डेफिनेटली एक बाय ऑन डिक्लाइन वाला मार्केट।
बाय ऑन डिक्लाइन, हर गिरावट में खरीदारी करने की यहाँ पर सलाह रहेगी और चुनिंदा अच्छे शेयरों में खरीदारी करें जहाँ पर आपको वैल्यूएशन अच्छी दिखाई दे रही हो, जहाँ पर फंडामेंटल्स अच्छे हों, और अपनी तरफ से कुछ भी मत खरीदने लगे, उसमें आपको हमेशा जो है वो नुकसान का डर रहता है। चलिए, काफ़ी बड़ी संख्या में जो है हमारे साथ दर्शक जो है जुड़ रहे हैं और अपने सवाल भेज रहे हैं। पहले दर्शक हैं महिंद्रा लाइफ साइंसेस के ऊपर इनका प्रश्न आया है। सुनील जी ने ये प्रश्न भेजा हुआ है। इन्होंने हालांकि अपना लेवल जो बताया है सर महिंद्रा लाइफ साइंस को लेकर के, इन्होंने ये लाइफ स्पेस को लेकर के, और ये इन्होंने 20 शेयर लिए हुए हैं 574 के भाव पर। अभी हम देख रहे हैं 534 का भाव देखने को मिल रहा है महिंद्रा लाइफ स्पेस डेवलपर्स में। करीब आधे परसेंट के आसपास की आज गिरावट देखने को मिल रही है। पिछले एक महीने में करीब 5-6% करेक्ट हुआ है सर, लेकिन रैली भी काफ़ी अच्छी यहाँ पर देखने को मिली थी। आप कैसे देख रहे हैं सर, होल्ड करना चाहिए या फिर निकलना चाहिए? खासतौर से अब चूंकि कंपनी जो है वो कंस्ट्रक्शन क्षेत्र से, रियल एस्टेट क्षेत्र से जुड़ी हुई है।
नहीं, बिल्कुल, पहली बात तो देखिए विपुल, ये एक महिंद्रा ग्रुप कंपनी है और रियल एस्टेट में काफी बड़े प्रोजेक्ट्स और क्वालिटी काम करती है। और रियल एस्टेट का मार्केट अगर मैं आपको बता दूं कि सेकंड क्वार्टर में हमको लग रहा है कि सारे रियल एस्टेट कंपनीज अच्छे खासे तगड़े नंबर्स रिपोर्ट करने की अपेक्षा रखेगी। तो कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि अगर आपका नजरिया 12 से 15 महीने का, तो यहाँ पे होल्ड करिए, मुझे लग रहा है बहुत अच्छे नंबर्स आने की उम्मीद रहेगी।
बहुत अच्छे नंबर आने की उम्मीद रहेगी। अब यहाँ पर सर चूंकि बाजार के अंदर बहुत सारे लोग तो खरीदार, ज़्यादातर लोग खरीदार हैं, लेकिन कुछ एक सवाल जो है सेलिंग को लेकर के आए। राघव जी ने एक प्रश्न पूछा है। उन्होंने कहा कि मेरी Utkarsh Bank के ऊपर सेल पोजीशन है 56 रुपये 70 पैसे पे, क्या मुझे अपना लॉस बुक कर लेना चाहिए या फिर वेट करना चाहिए कि ये कब तक मेरा भाव जो है वो देखने को मिल सकता है? अभी बैंकिंग क्षेत्र को लेकर के क्या सर सेल पोजीशन देखनी चाहिए, क्योंकि हमने देखा काफ़ी अच्छी खासी रैली देखने को मिली, हालांकि अभी जो 2 दिन की गिरावट है उसमें ज़रूर थोड़ी सी गिरावट देखने को मिली, लेकिन उत्कर्ष पे इन्होंने सेल पोजीशन बनाई हुई है और आज उत्कर्ष में ज़बरदस्त तेजी है, 15-16% ऊपर है सर ये। 59 रुपये 45 पैसे का भाव इस समय देखने को मिल रहा है। शायद इस तेजी को देखते ही हुए इन्होंने ये सेल पोजीशन बनाई है। आपकी राय क्या रहेगी सर?
नहीं, पहली बात तो विपुल मुझे लग रहा है कि इन्होंने सेल पोजीशन गलत स्टॉक पे किया है, क्योंकि ये बैंक अभी क्वार्टर 2 के नंबर्स रिपोर्ट करेगा, बहुत ही दमदार नंबर आएंगे। तो यहाँ से मुझे लगता है कि इनको सेल पोजीशन तो काटनी चाहिए, क्योंकि ये शेयर अगर 15-16% ऑलरेडी ऊपर है, क्वार्टरली नंबर्स अगर Q2 के अच्छे आते हैं जो ओपन बैंकिंग लग रहा है, तो डेफिनेटली इसमें अच्छी खासी रिस्क रिवॉर्ड अभी भी बन सकती है। तो यहाँ पे सेल की पोजीशन बिल्कुल ना रखें और यहाँ पे पॉजिटिव बायस रखें।
बाय करें सर, ये अपनी पोजीशन बदल लीजिए, यहाँ पर आपको अभी लॉस ज़्यादा हो नहीं रहा है तो निकल जाइए।
इस तरह के शेयर में सेल पोजीशन ना करें। अभी क्वार्टरली रिजल्ट्स आने वाले हैं, नंबर्स अच्छे हो सकते हैं, अविनाश जी का मानना है, तो यहाँ से आप जो भी लॉस हो रहा हो आप निकल जाइए, हालांकि लॉस आपको ज़्यादा हो नहीं रहा है। साक्षी जी ने प्रश्न भेजा हुआ है और TV18 के ऊपर इनका प्रश्न है सर। ये कह रही हैं 48 रुपये 10 पैसे पे इन्होंने TV18 के शेयर ले रखे हैं। कह रही हैं क्या मेरा भाव अगले 10 से 15 दिन में आ सकता है? सर मीडिया पे मैं स्पेसिफिक आपसे सवाल भी करना चाहूँगा। इस क्षेत्र के अंदर पिछले 4-5 कारोबारी सत्र के अंदर काफ़ी अच्छा मोमेंटम देखने को मिला है। आज भी हम देख रहे हैं सन टीवी में काफ़ी अच्छा मोमेंटम है। इवन TV18 के ऊपर इनका प्रश्न आया है, ये भी हम देख रहे हैं 2-2.5 3% के आसपास की मजबूती यहाँ पर देखने को मिल रही है। जी में रिकवरी है। कैसे देख रहे हैं सर, क्योंकि अभी बहुत सारे इवेंट गए हैं, लोगों का रुझान जो है एक बार फिर से, चाहे वो न्यूज़ कंटेंट हो या फिर बाकी मीडिया के क्षेत्र में, बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। अभी हम देख रहे हैं कि वर्ल्ड कप शुरू होने जा रहा है, एशियन गेम्स भी चल रहे हैं। आप कैसे देख रहे हैं अभी भविष्य कैसा लग रहा है आपको?
बिल्कुल आपने सही कहा कि देखिए मीडिया कंपनीज को क्रिकेट के वर्ल्ड कप से तो डेफिनेटली फायदा होगा, लेकिन दूसरी बात आपको ये भी जानना है कि अगले 6 महीने में इलेक्शंस का भी मौसम आने वाला है, तो बहुत सारी जो चैनल्स है, जो मीडिया प्लेटफॉर्म है, मेरे ख्याल से TV18 में अगर इनका नजरिया 12 से 15 महीने का है तो यहाँ पे होल्ड करिए, क्योंकि मुझे लग रहा है कि तीसरी तिमाही और चौथी तिमाही कंपनी के लिए काफी अच्छी रहेगी। इनके पास काफी ऐसे अनलिस्टेड बिजनेसेस है जो होपफुली अनलॉक वैल्यू करेंगे। और सबसे बड़ी बात, इनको फंडिंग की कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि मुकेश अंबानी की ग्रुप कंपनी है। तो कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि फंडामेंटल्स कैचअप होने में आपको कम से कम 12 से 15 महीने का टाइम फ्रेम मिलता है, यहाँ पे होल्ड करने की राय।
होल्ड करिए आया, लेकिन नज़रिया थोड़ा सा लंबा आपको रखना पड़ेगा। आपने चूंकि लिखा था कि आपका सिर्फ 10 से 15 दिन का नज़रिया है, तो हो सकता है भाव आ भी जाए, क्योंकि मोमेंटम में है शेयर। आप 48.10 पे लिए हुए हैं, 45-46 पे आ ही गया है, लेकिन अगर आप लंबे समय के लिए रखेंगे तो आपको ज़्यादा मुनाफा होगा। ये फिलहाल अविनाश जी की राय है। चलिए आगे बढ़ते हैं और हमारे साथ अश्विनी जी जुड़ चुके हैं बातचीत करने के लिए। अश्विनी जी नमस्कार,
नमस्कार सर।
कैसे हैं अश्विनी जी, कहाँ से बोल रहे हैं?
सर मैं कानपुर से बोल रहा हूँ सर।
ओहो, कानपुर से बोल रहे हैं, बड़ी अच्छी जगह है सर।
जी सर।
बताइए कानपुर में कहाँ रहते हैं आप?
सर मैं बर्रा में रहता हूँ सर।
चलिए बहुत अच्छी बात है सर। और कानपुर अक्सर मेरा जाना होता रहता है और वहाँ के ठगू के लड्डू और ब्रेड मक्खन ये बड़ा पसंदीदा है मेरा।
जी सर।
बताइए सर क्या प्रश्न पूछना चाह रहे हैं?
अच्छा सर मेरे पास mazagondock थे सर, 1970 रुपये में 50 दिए ना सर, और
जी हाँ, 1900 किस भाव पे?
1970 में।
1970 पे। अच्छा अच्छा ठीक है। और
तो सर इसको होल्ड करना है सर या इसको कुछ प्रॉफिट बुक करूँ उसमें?
चलिए कितने शेयर लें? 40 शेयर है आपके पास?
नहीं सर, 50 है।
50 शेयर हैं। चलिए 1970 पे लिए हैं, 2147 2148 का भाव अभी देखने को मिल रहा है। आज भी डिफेंस शेयरों में हम देख रहे हैं काफ़ी अच्छा मोमेंटम बना हुआ है। कोचिन शिपयार्ड में आज अच्छी खासी तेजी देखने को मिल रही है। यहाँ पे भी हम देख रहे हैं 1% के आसपास की बढ़त देखने को मिल रही है। डिफेंस शेयरों ने सर बहुत शानदार, बहुत ज़बरदस्त प्रदर्शन दिखाया है। पिछले अगर हम पूरे साल की बात करें तो, अगर हम खाली 6 महीने की बात करें तो ये शेयर 200% से ज़्यादा का रिटर्न जो है पिछले 6 महीने में ही दे चुका है। 260% का रिटर्न एक साल में दिया है। क्या करना चाहिए सर, थोड़ा मुनाफा बुक करें या अभी अच्छी कंपनी है, लगातार हर दूसरे तीसरे दिन तो हम देखते हैं ऑर्डर की खबरें आती रहती हैं। क्या सलाह रहेगी आपकी?
नहीं, मेरे ख्याल से देखिए इन्होंने जिस प्राइस पे एंटर किया है और जिस कंपनी की हम बात कर रहे हैं, ऑलरेडी 3,500-4,000 करोड़ की ऑर्डर बुक mazagondock के पास है। अगर नजरिया इनका लॉन्ग टर्म है तो होल्ड करिए, लेकिन थोड़ा सा मुनाफा वसूल कर लीजिए। और मुझे लग रहा है कि जो फेयर वैल्यू बनती है वो करीबन 2300-2400 है, तो यहाँ पे तब तक होल्ड करें, तो थोड़ा सा मुनाफा वसूल करेंगे तो मेरे ख्याल से जो कैपिटल है वो तो रिकवर हो जाएगा। तो थोड़ा होल्ड करिए, थोड़ा मुनाफा वसूल करिए।
थोड़ा होल्ड कीजिए, थोड़ा मुनाफा चाहें तो एक बार बुक कर लीजिए। 50 शेयर हैं तो एक हिस्से में अपना प्रॉफिट आप बुक कर लीजिए ताकि आपके पास कुछ कैश जनरेट हो जाए, आप दूसरे शेयरों में लगाएं या फिर बाजार में गिरावट आए तो आप दोबारा भी यहाँ पर एंट्री कर सकते हैं। तो फिलहाल के लिए थोड़ा मुनाफा बुक कर लीजिए ताकि एटलीस्ट। चलिए, इस बीच सागर जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सागर जी नमस्कार,
नमस्कार नमस्कार सर जी।
कैसे हैं सागर जी? आप कहाँ से बोल रहे हैं?
बस एकदम फाइन। हाँ, वडोदरा गुजरात।
वडोदरा गुजरात से। चलिए सर, बहुत अच्छी बात है। क्या करते हैं आप?
हाँ, जॉब करता हूँ सर।
जॉब करते हैं, बहुत अच्छी बात है। क्या पूछना चाह रहे हैं सर आप?
हाँ सर, मैंने नौकरी के शेयर लिए हुए हैं 17, I think जनवरी 22 में लिए थे, बट उस टाइम पे थोड़ा ज़्यादा मैं 49 में लिया था, 4900 के आसपास लिया था, तो अभी थोड़ा कम है तो हाँ।
अच्छा, 49, हाँ अच्छा, अभी कितने समय तक होल्ड कर सकते हैं इसे आप?
हाँ, होल्ड करने में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट इसमें इससे अच्छा कोई दूसरे में मिलता है तो शिफ्ट हो सकता हूँ।
हाँ, ये बात आपकी सही है क्योंकि आप काफ़ी समय से होल्ड ही कर रहे हैं और ये शेयर ने एक तरीके से देखा जाए तो अंडर परफॉर्म ही किया है।
Yes yes
जिस तरीके से बाजार में रैली देखने को मिली, पिछले 6 महीने में 10-11% का रिटर्न यहाँ पर देखने को मिला है।
yes yes. हाँ।
पूरे साल की बात करें तो मात्र 4-4.5% चला है। सर, इनकी खरीद काफ़ी ऊपर की है, 4900 की खरीद है। क्या कर ये कह रहे हैं कि स्विच कर लें या फिर क्योंकि काफ़ी समय होल्ड करते हुए हो गया है तो आप थोड़े से परेशान हो रहे हैं। आपकी राय क्या रहेगी सर?
बिल्कुल देखिए, मुझे लग रहा है कि नौकरी जैसा शेयर उन्होंने अच्छा तो खरीदा है, लेकिन ऊपरी लेवल पे भाव पे खरीदा है और काफी अंडर परफॉर्मेंस इस शेयर में हमने देखी है। देखिए नौकरी का बेसिकली काम क्या है कि वो बेसिकली स्टार्टअप्स को नर्चर करती है और जोमैटो भी उनका एक स्टार्टअप वाला इन्वेस्टमेंट था जो बाद में लिस्ट हो चुका।
जी।
तो मुझे लग रहा है कि देखिए कोई बड़ी अपसाइड नियर टर्म में एक्सपेक्ट मत करिए। तो उसके बावजूद अगर मैं समझता हूँ कि अगर अच्छी खासी रिटर्न चाहिए तो लार्सन एंड टुब्रो एक अच्छा विकल्प रहेगा। लार्सन एंड टुब्रो में हमको लग रहा है 3400-3500 का टारगेट प्राइस इनको मिल सकता है। करीबन 3000 का अभी प्राइस चल रहा है। कैपिटल गुड्स के सेक्टर में काफी दिग्गज प्लेयर है, ऑर्डर बुक भी अच्छी है, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से ये L&T में स्विच करते हैं तो अच्छी खासी कमाई।
ठीक है सर, L&T में आप स्विच कर जाइए और वहाँ पर अभी थोड़े दिन पहले ही बायबैक कंप्लीट हुआ है। अभी हाल फिलहाल में बहुत सारे कंपनीज को ऑर्डर मिलने की खबरें आ रही हैं, तो लगातार और तमाम जो अंतर्राष्ट्रीय ब्रोकरेज हाउसेज हैं उनकी तरफ से जो है कंपनी के लक्ष्य जो है वो बढ़ाए गए हैं। तो काफ़ी सारी खबरें यहाँ पर पॉजिटिव आ रही हैं L&T के ऊपर। वहाँ पर आप स्विच हो जाइए तो वहाँ पर आपको आपके जो नुकसान हो रहा है उसकी भरपाई होती हुई दिखाई देगी। अगले दर्शक का हमारे साथ SS Pandey ji ने यूट्यूब के माध्यम से अपना प्रश्न भेजा है और कह रहे हैं IEX के 600 शेयर इन्होंने लिए हुए हैं 131 रुपये के भाव पर। हालांकि आज IEX पे खबर भी है और उसके चलते एक मोमेंटम देखने को मिल रहा है, लेकिन जो है खबर जो है वो हम बजिंग stocks में डिस्कस करेंगे। अभी शेयर पे बातचीत कर लेते हैं। सर 133 रुपये के आसपास चल रहा है, 131 की इनकी खरीद है। नज़रिया इन्होंने नहीं बताया अपना कि कितने समय तक होल्ड कर सकते हैं, लेकिन बहुत जो खबरें आई सर जिस तरीके से, उसके बाद से लगातार अंडर परफॉर्म कर रहा था, अब फिर से एक मोमेंटम बनता हुआ दिखाई दे रहा है IEX के ऊपर। आपकी सलाह क्या रहेगी सर?
देखिए, लंबे नजरिए के लिए IEX एक प्लेटफॉर्म बिजनेस है और मुझे लग रहा है कि अगर नजरिया आपका थोड़ा सा मीडियम लॉन्ग टर्म है तो इसको होल्ड करना चाहिए। अगर एकदम शॉर्ट टर्म व्यू है तो मुझे लग रहा है कि 145, 150 का एक शॉर्ट टर्म टारगेट बन सकता है, लेकिन इनका बिजनेस काफी स्ट्रांग है। इनफैक्ट जो प्लेटफॉर्म उन्होंने डेवलप किया है वो काफी स्ट्रांग है और इस महीने का जो डेटा पॉइंट आ गया इसमें उन्होंने बोला है कि 11% इलेक्ट्रिसिटी के वॉल्यूम है। पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे होल्ड करने की राय रही।
होल्ड करने की राय है सर। बाकी जो खबर है जो वॉल्यूम को लेकर के सर बता रहे थे वो अभी हम बजिंग स्टॉक सेगमेंट में जो है इसको डिस्कस करेंगे और डिटेल में। हमारे साथ राजीव शर्मा जी जुड़ चुके हैं अगले दर्शक, आशीष शर्मा माफ़ कीजिएगा। आशीष जी नमस्कार।
नमस्कार सर।
नमस्कार आशीष जी, कहाँ से बोल रहे हैं आप?
सर मैं गाजियाबाद से बोल रहा हूँ, आपका रेगुलर व्यूअर हूँ।
अरे सर बहुत बहुत धन्यवाद, और अच्छा लगता है सर जब आप लोग नियमित दर्शक होते हैं तो हम लोगों को भी लगता है चलिए मतलब कि लगातार आप लोग देख रहे हैं, आपकी उम्मीदों पर खरा उतरे हैं लगातार।
हाँ जी
कैसे लग रहे हैं Money9 के कार्यक्रम आपको?
सर, मैं कुछ भी हो जाए मैं ये टाइम मिस नहीं करता, मैं कुछ भी करके ये टाइम आधा घंटा जरूर निकालता हूँ आपकी बातें सुनने के लिए।
अरे सर बहुत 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 धन्यवाद सर, बहुत बहुत अच्छा लगता है आप लोग जब थोड़ी सी मतलब सराहना करते हैं तो लगता है कि हम लोग जो मेहनत कर रहे हैं सही दिशा में हो रही है।
जी।
बताइए सर क्या प्रश्न पूछना चाह रहे
मेरे को सर, एज मैं तो वैसे हूँ इन्वेस्टर लॉन्ग टर्म, ठीक है, पर मैं एक शेयर में थोड़ा सा दुविधा में हूँ।
हैं? जी जी
मेरे पास अदानी विल्मर के अभी 75 शेयर हैं, जो का प्राइस है 550 रुपीज़ के हिसाब से, ठीक है।
जी अच्छा
अब अभी मैं मतलब मैं ऑलमोस्ट लाइक लंबे लॉस में हूँ 25 से 30% के, बट अभी मैं ये जानना चाहता हूँ ये बॉटम फिशिंग हो चुकी है अदानी में, क्योंकि एक साइकोलॉजिकल लेवल भी होता है जो 300 350 का होता है और इतना बड़ा ग्रुप है, सो ऐसा ना हो जाए कि मैं फोमो बाइंग में फंस जाऊं या मैं बिल्कुल मिस कर जाऊं इस अपॉर्चुनिटी को।
जी। जी
वैसे मेरे को अपना टारगेट 150 stocks तक ले जाना अपने पोर्टफोलियो में, तो मुझे सर से लॉन्ग टर्म की राय जाननी है, क्योंकि कुछ लोगों को एक्सपीरियंस इतना होता है कि इतने बड़े बड़ी कंपनीज ऐसे डूब नहीं सकती, मतलब 50-100 रुपए में नहीं आएगी, मुझे भी पता है अदानी एक बहुत बड़ा ग्रुप है, तो मुझे सर की एक्सपर्टीज राय जाननी है।
अच्छा जी बिल्कुल सर, आपको राय दिलवाते हैं। और आपका जो सवाल है ये बहुत लोगों के मन में ये प्रश्न है कि अदानी समूह का भविष्य होगा क्या? लोग ये मानने को अभी तैयार नहीं है कि क्या एकदम से कंपनी डूब जाएगी या अभी और कितना यहाँ पर पेन बाकी है।
भविष्य क्या है इसको लेकर के आशंकाएं और जो खबरें हैं उसके चलते काफ़ी वोलेटिलिटी ऑलरेडी देखने को मिल चुकी है। और जैसा आप कह रहे हैं कि 550 से आप भी वेट कर रहे हैं, पूछते हैं सर ये जो दुविधा है इनकी, ये सिर्फ आशीष की नहीं है, वो बहुत सारे निवेशकों की है जो जब भी कोई रिकवरी, कुछ पॉजिटिव खबरें आती हैं, या फिर पिछली बार भी हमने देखा जब रिजल्ट आने शुरू हुए थे उसके बाद से एक बाइंग देखने को मिली थी और अच्छी तेज़ी देखने को, फिर कुछ खबरें आ गई, फिर उसके बाद से शेयर डाउन हो गए। अब इनकी खरीद ऊपर की है, ये थोड़ा थोड़ा और खरीदना चाह रहे हैं, बॉटम फिशिंग कहाँ हो सकती है, तमाम जो इस तरह के सवाल जो अदानी समूह को लेकर के हैं, आप क्या सलाह देंगे अदानी ग्रुप को लेकर के ओवरऑल, और इनका सवाल स्पेसिफिक अदानी विल्मर को लेकर के है।
देखिए विपुल, पहली बात तो अडानी विल्मर की अगर हम बात करें तो ये एक एफएमसीजी कंपनी जैसी है, B2C वाला बिजनेस चलाते हैं, ब्रांड वाला बिजनेस है और ये ऐसे प्रोडक्ट्स बनाते हैं जो हमारे रोज के डेली लाइफ में हम लोग कंज्यूम करते हैं।
जी।
तो मुझे लग रहा है कि देखिए अगर इनका नजरिया 1.5-2 साल का है तो ये कंपनी जरूर सरवाइव करेगी, फ्लरिश करेगी। इन्होंने काफी ऊपरी लेवल पे स्टॉक खरीदा है, तो मैं समझता हूँ कि करंट लेवल पे भी अगर ये एवरेज करते हैं तो इनकी एवरेज प्राइस भी कम रहेगी। और इन्होंने कहा है कि वो 150 शेयर एक्यूमुलेट करना चाहते हैं, तो मैं कहता हूँ कि अभी भी इस लेवल पे ये एक्यूमुलेट करें, 1.5-2 साल का नजरिया रखे, अच्छी खासी कंपनी, क्योंकि एक पाम ऑयल की कीमतें काफी कम हो चुकी हैं, इनके लिए पाम ऑयल काफी बड़ा रॉ मटेरियल होता है, तो उसका बेनिफिट इनको सेकंड क्वार्टर में और थर्ड क्वार्टर में देखने को मिलेगा। और रही बात पूरी अडानी ग्रुप के कंपनीज के ऊपर, तो मुझे लग रहा है कि देखिए अडानी पोर्ट्स और अडानी विल्मर यही दो कंपनीज है जो हमको पसंद है, क्योंकि इनके पास अच्छी बिजनेस मॉडल है, बैलेंस शीट भी अच्छी है, plus long term growth prospects काफी अच्छे हैं। तो अगर किसी को अडानी ग्रुप stocks में पैसा लगाना है तो मेरी तरफ से अडानी पोर्ट्स और अडानी विल्मर ही रहेगी।
तो ये दो कंपनियां जो अदानी पोर्ट और अदानी विल्मर को लेकर के, जिनके पास भी जो हमारे दर्शक हैं उनके पास अगर शेयर पड़े हुए हैं तो उस पर पॉजिटिव व्यू है यहाँ पर। और आशीष, उम्मीद करते हैं आपको जवाब मिल गया होगा। करंट लेवल पे भी आप बिल्कुल ऐड कर सकते हैं और नज़रिया चूँकि आपने खुद कहा कि आपका लॉन्ग टर्म का है तो अच्छे रिटर्न मिलेंगे, आप भरोसा करके चलिए। इस बीच राजेंद्र जी की एक टिप्पणी आई है और कह रहे हैं अविनाश जी को मेरा नमस्कार बोलिएगा, मैं उनका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। तो ये आपके लिए संदेश है सर राजेंद्र जी का कि वो आपके बड़े फ़ैन हैं और आपको बड़ी प्रशंसक हैं आपके काफ़ी बड़े। चलते हैं अगले दर्शक के पास और हमारे साथ अगले दर्शक जो है अर्शदेव जी जुड़े हुए हैं। अर्शदेव जी नमस्कार।
नमस्कार भाई साहब,
नमस्कार भाई साहब, कैसे हैं, कहाँ से बोल रहे हैं?
हम तो डिस्ट्रिक्ट बलरामपुर से बोल रहे हैं।
अच्छा, बलरामपुर गोंडा से बोल रहे हैं आप, बहुत अच्छी बात सर।
जी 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 जी, नेपाल बॉर्डर।
जी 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 बिल्कुल समझ गए सर। और बलरामपुर मेरा कई बार जाना आना हुआ है और वहाँ के विश्वविद्यालयों में जो कॉलेज की जो लड़ाइयाँ होती थी उसको काफ़ी हम लोग दिलचस्पी के साथ सुना करते थे, पढ़ा करते थे।
जी
बताइए सर, क्या प्रश्न है आपका?
जी जी सर, हमने सारेगामा में 398 पे 50 शेयर ले रखे हैं।
जी जी
हम इसका जो है पोजीशन जानना चाह रहे हैं कि जो है इसका टारगेट क्या बनेगा, इसके आगे क्या होगी।
अच्छा, आपने 398 में 50 शेयर ले रखे हैं।
जी जी जी।
जी, वैसे आपका नज़रिया क्या है?
हाँ हम तो लॉन्ग टर्म के लिए रखे हैं सर।
चलिए लॉन्ग टर्म के लिए
किस और ये सारेगामा तो सोच रहे थे, इसमें सारेगामा हमने ले लिया था।
सारेगामा 398 पे लिए, अभी तो आप फिलहाल 50 रुपये के आसपास के लॉस पे हैं। अभी पिछले एक महीने में देखें 7-7.5% का निगेटिव रिटर्न यहाँ पर देखने को मिला है और ओवरऑल भी देखा जाए सर तो रिटर्न यहाँ पर अच्छे देखने को नहीं मिले हैं। पूरी तरीके से अंडर परफॉर्म किया है, पिछले एक साल में करीब 4% के आसपास का निगेटिव रिटर्न देखने को मिला है। क्या करना चाहिए सर? अभी 40-50 रुपये नुकसान पे हैं तो नुकसान बुक करना चाहिए, बने रहना चाहिए, क्या स्ट्रेटजी रहेगी आपके सारेगामा पर?
मुझे लग रहा है देखिए लंबी नजरिए के लिए अगर आपको मीडिया सेक्टर में रहना है और आपको सारेगामा जैसी कंपनी में बढ़ना है तो कम से कम साल डेढ़ साल का नजरिया लेना है, क्योंकि देखिए ये सबसे बड़ा एडवांटेज सारेगामा का है कि इनके पास जो डेटाबेस है, जो पुराने गानों का जो जो गाने का कलेक्शन है वो रिप्लिकेट करना बहुत मुश्किल बात है। और अभी तो ये टीवी सीरियल्स में भी प्रोडक्शन कर रहे हैं, मूवीज प्रोडक्ट कर रहे हैं। कंपनी बहुत कैश रिच है, काफी कैश कंपनी के बुक्स पे है। और ये धंधा ऐसा है कि मुझे लगता है कि इंडिया में एंटरटेनमेंट और म्यूजिक ये कभी बंद नहीं होगा। तो नजरिया 1.5-2 साल का अगर आप रखते हो तो अच्छी खासी कमाई होगी। हाँ, शॉर्ट टर्म में थोड़ी वॉलेटिलिटी आपको देखने को मिलेगी, लेकिन कंपनी के फंडामेंटल्स बहुत बढ़िया है।
जी, तो कंपनी के फंडामेंटल्स अच्छे हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये फिलहाल अविनाश जी की राय निकल करके आती हुई। लगता है कुछ तकनीकी दिक्कत हो गई, उनसे संपर्क हमारा टूट गया है। कोशिश करते हैं, आप बने रहिए हमारे साथ, कोशिश करते हैं जल्द से जल्द उनको दोबारा उनके साथ जुड़ने की। लेकिन इस बीच जरा कुछ एक ऐसे शेयरों पर नजर डाल देते हैं जो कि आज आउट परफॉर्म कर रहे हैं। इस तेज़ी के अंदर भी वहाँ पर कुछ ज़रूरत से ज़्यादा तेज़ी, अच्छी खासी बढ़त जहाँ पर देखने को मिल रही है, उन शेयरों पर अगर नज़र डालें तो आज हम देख रहे हैं कि नेटवर्क 18 में अच्छा मोमेंटम, जिस पर अभी थोड़ी देर पहले सवाल भी आया था साक्षी जी का। प्रेस्टीज स्टेट काफ़ी अच्छी तेज़ी दिखा रहा है, 5% ज़्यादा की तेज़ी। ई क्लर्क सर्विसेज में हम देख रहे हैं करीब 4.5 4.75% की बढ़त देखने को मिल रही है। सुमितोमो में हम देख रहे हैं करीब 5.25 5.5% के आसपास की बढ़त देखने को मिल रही है। इसके अलावा हिंडलबर्ग सीमेंट के अंदर हम देख रहे हैं करीब 5% की बढ़त। सुजलॉन एनर्जी मोमेंटम में है, इसको हम थोड़ी देर में भी बजिंग stocks में भी डिस्कस करेंगे कि आखिर में इस तेज़ी में करना क्या चाहिए, क्योंकि ये शेयर लगातार कॉन्टिन्यूसली हम देख रहे हैं कि एक नई ऊंचाइयां छूता हुआ जा रहा है। 8-9 रुपये से चलना शुरू किया था, 7-8 रुपये से, और अब 30 रुपये पर पहुंचता हुआ। जोमेटो में भी आज मोमेंटम बना हुआ है और 4% के आसपास की बढ़त है। मीडिया शेयरों पे हमने आज बात की है अविनाश जी से और मोमेंटम हम बता रहे हैं कि लगातार चाहे वो TV18 हो, सन TV हो, सब में एक अच्छी तेज़ी देखने को मिल रही है। चलिए अविनाश जी हमारे साथ दोबारा जुड़ चुके हैं। अविनाश जी अपनी बात कंप्लीट कर लीजिए सर आप।
मैं बता रहा था कि देखिए सारेगामा में अगर आपको मोटा पैसा बनाना है तो आपको कम से कम साल डेढ़ साल का नजरिया रखना चाहिए। देखिए ये ऐसी कंपनी है जिसका जो गाने का कलेक्शन है वो एक यूनिक प्लस पॉइंट है। प्लस अभी ये कंपनी पिक्चरें भी प्रोड्यूस कर रही है, OTT channels पे भी अपना कंटेंट दे रही है।
तो कहीं ना कहीं देखिए शॉर्ट टर्म में हो सकता है कि थोड़ा स्टॉक अंडर परफॉर्म करे, लेकिन नजरिया आपका लॉन्गर टर्म है तो डेफिनेटली इसमें अच्छी खासी कमाई हो सकती है। शॉर्ट टर्म के लिए मुझे नहीं लगता है कोई बड़ा ट्रिगर है, लेकिन हाँ एक बात क्लियर है कि कंपनी बिल्कुल कर्जा मुक्त है, अपने फील्ड में मार्केट लीडर है और कहीं ना कहीं देखिए म्यूजिक एक ऐसा इंडस्ट्री है जहां पे कभी भी ग्रोथ कम नहीं होगा। इनफैक्ट इंडियंस को म्यूजिक बहुत पसंद है, तो यहाँ पे मुझे लग रहा है साल डेढ़ साल का नजरिया रखें और थोड़ा पेशेंस इसमें रखिए, पैसा जरूर बनेगा बट थोड़ा समय लगेगा।
पैसा बनेगा सर, थोड़ा धैर्य रखिए, पेशेंस रखिए, आने वाले समय में अच्छी तेज़ी यहाँ पर देखने को मिलेगी। चलिए जरा पांडे जी के साथ साथ बातचीत हो गई है, वंदना सिंह जी का सवाल ले लेते हैं। वंदना जी कह रही हैं IRFC का एक साल का टारगेट क्या हो सकता है? मेरे पास क्या करंट लेवल पे और लिए आ सकते हैं? मेरे पास 100 शेयर हैं 65 रुपये के भाव पर। IRFC शानदार मूव यहाँ पर देखने को मिला है और पूरे रेलवे शेयरों में ही हमने देखा है कि काफ़ी अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली है। 65 पे आपने लिया है, 75 के आसपास ये शेयर पहुंच चुका है। एक साल ये और होल्ड कर सकती हैं सर। यहाँ पर भी इस पूरे सेक्टर में ही हम देखते हैं ऑर्डर को लेकर के चाहे लगातार खबरें आती, चाहे वो RVNL हो या बाकी जो कंपनियां हैं, IRFC भी पिछले 6 महीने में 171% का रिटर्न दे चुका है। अभी क्या करना चाहिए सर, करंट लेवल पे और ज़्यादा खरीदारी करना चाह रही हैं, ले सकते हैं क्या?
देखिए पहली बात तो विपुल, इन्होंने बहुत ऊपरी लेवल पे स्टॉक लिया है, 25-26 रुपए में ये स्टॉक हुआ करता था, इन्होंने 65 रुपए में लिया है। मेरे ख्याल से देखिए अभी नजरिया अगर आपका साल भर का है तो ऑलरेडी एक साल का अर्निंग्स तो कंपनी ने अपने प्राइस पे डिस्काउंट कर लिया, तो मोटा मोटी 75-80 का एक टारगेट बन सकता है। लेकिन मेरे ख्याल से एक साल का व्यू अगर ये लेके काम करती है तो बड़ा अपसाइड आने की उम्मीद नहीं है, ऑलरेडी स्टॉक काफी भाग चुका है।
और मत ऐड कीजिए, ऑलरेडी आपने थोड़ा ऊपर लिया हुआ है, प्रॉफिट में है आप, अच्छी बात है, लेकिन अब इस लेवल पे क्योंकि काफ़ी ज़्यादा तेज़ी आ चुकी है तो वो अब और ख़रीदारी के रिस्क मत लीजिए। चलिए इस बीच जो है हमारे साथ अगले दर्शक भी जुड़ चुके हैं, CL Sharma ji है। शर्मा जी नमस्कार।
नमस्कार जी विपुल जी,
नमस्कार शर्मा जी, कैसे हैं आप, कहाँ से बोल रहे हैं?
मैं फरीदाबाद से बोल रहा हूँ जी। ठीक ठाक हूँ, मैं पेंशनर हूँ।
अच्छा चलिए कोई बात नहीं सर, और यही तो वक्त होता है जब आप शेयर बाजार को समझ सकते हैं और अपने जो पेंशन की जो रकम है उसको और बढ़ा सकते हैं, तो बहुत अच्छी बात है सर।
हाँ हाँ जी,
जी जी बताइए, कैसे हैं आप और क्या सवाल है आपका?
हाँ मेरे IDFC के हैं शेयर ना, 200 शेयर हैं।
अच्छा, 200 शेयर IDFC के लिए रखे हैं आपने, किस रेट पे लिए हैं सर आपने?
हाँ, ये मुझे मिले थे 70 के आप पे पड़े थे जब ये स्प्लिट हुआ था ना बैंक के साथ,
अच्छा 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 अच्छा, जी जी जी,
तो उसके बाद फिर ये मैंने 100 और ले लिया तो 55 के आसपास एवरेज है मेरी।
55 के आसपास। IDFC के लिए रखे हैं कि IDFC first bank के लिए रखे हैं?
दोनों के है ना, उसके भी फिर मिले थे ना 100 उसके मिले थे, 100 इसके थे।
अच्छा ओके ओके ठीक है, हाँ हाँ बिल्कुल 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 ठीक। तो अभी आप कितने समय तक होल्ड कर सकते हैं इसे आप?
वो कोई ऐसी लिमिट नहीं है तो, लेकिन इसका क्या करें अभी, कुछ इसको निकाल लें कुछ इसमें से कि रहने दें?
चलिए पूछ लेते हैं, हमारे साथ एक्सपर्ट अविनाश गोरक्षकर जी मौजूद हैं। अविनाश सर, काफ़ी पहले के इनके पास IDFC के शेयर पड़े हुए हैं और अब अच्छे खासे मुनाफे में हैं ये। IDFC first के भी शेयर इनके पास पड़े हुए हैं। अभी क्या करना चाहिए सर? अभी अब फिर से मर्जर होने की जो बातें हो रही हैं, तो होल्ड करना चाहिए सर अभी कि एक बार के लिए प्रॉफिट बुक करना चाहिए?
तो देखिए, अभी मर्जर IDFC का IDFC first bank में होने वाला है और IDFC के शेयर होल्डर्स को IDFC first bank के शेयर्स मिलेंगे। मेरे ख्याल से देखिए, ऑलरेडी अभी हाल ही में हमने सुना है कि IDFC first bank ने एक बड़ा QIP announce किया है, तो मोटा मोटी अगले 6 से 12 महीने के लिए ये होल्ड करते हैं तो अच्छी खासी कमाई होगी। तो यहाँ पे अभी बेचने की जल्दबाजी ना करें, यहाँ पे होल्ड करें।
जी चलिए, इस बीच जो है अगले दर्शक के पास चलते हैं। कुमार स्वामी जी का प्रश्न आया है Tata Power को लेकर के और कह रहे हैं कि Tata Power में इन्होंने खरीदारी की हुई है सर, 180 का है और लॉन्ग टर्म का नज़रिया 3 साल तक के कह रहे हैं कि ये होल्ड कर सकते हैं Tata Power को, और अभी क्या करना चाहिए? सर, पावर क्षेत्र को लेकर के क्या उम्मीदें हैं और ख़ासतौर से पिछले जिस तरीके से हमने देखा लीनो का असर देखने को मिला, उसमें काफ़ी हद तक कंजम्पशन बढ़ता हुआ दिखाई दिया है, उसके चलते तमाम जो पावर सेक्टर से जुड़ी कंपनियां हैं एक मोमेंटम इन सब कंपनियों के अंदर आता हुआ दिखाई दिया है। अभी क्या करना चाहिए इनका नज़रिया? हालांकि इन्होंने कहा है कि लॉन्ग टर्म का है, 180 की इनकी खरीद है और अभी अगर हम देखें तो 258, 260 के आसपास, 259 के आसपास चल रहा है। होल्ड करें या फिर एक बार के लिए प्रॉफिट बुक करना चाहिए सर?
मेरे ख्याल से देखिए, नंबर्स Q1 के लिए Tata Power के काफी स्ट्रांग आए थे और कमेंट्री भी अच्छी थी और इनका जो नजरिया है अगले 2-3 साल में Tata Power पूरी तरह से रिन्यूएबल और सोलर एनर्जी के ऊपर फोकस करने वाली है, इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जर्स के भी धंधे में उतर रही है। तो मेरे ख्याल से देखिए, नजरिया अगर इनका 1.5-2 साल का है तो अच्छी खासी कमाई इवन करंट लेवल पे भी हो सकती है। इन्होंने बहुत अच्छे लेवल पे एंट्री की है, तो मैं इनको राय दूंगा कि कंटिन्यू टू होल्ड, यहाँ से भी अच्छी खासी रिस्क रिवॉर्ड मिलने की पॉसिबिलिटी है।
यहाँ से भी अच्छी खासी जो है आपको जो है पॉसिबिलिटी है, आप रिटर्न आपको अच्छे मिलेंगे, तो स्वामी जी आप होल्ड करके रखिए। इस बीच राजेंद्र जी कह रहे हैं नमस्कार, Money9 की पूरी टीम को नमस्कार। नमस्कार राजेंद्र जी, अच्छा लगता है आप कार्यक्रम में लगातार बने रहते हैं, ये बहुत ही अच्छी बात है। और इस बीच जो है अगले दर्शक रजत माहेश्वरी जी का प्रश्न ले लेते हैं। इन्होंने दो शेयर ले रखे हैं हनीवेल ऑटोमेशन के और ये जो है 40,000 रुपये पे इन्होंने लिए हुए हैं और कह रहे हैं वेरी लॉन्ग टर्म व्यू है इनका और एक साल से ये होल्ड कर रहे हैं और अभी भी काफ़ी लंबा इनका नज़रिया है। अभी अगर हम देखें तो ये शेयर चल रहा है 39,186 पे और इन्होंने लिए हुए हैं 40,000 पे, तो अभी तो 800-900 रुपये के आसपास का लॉस हो रहा है इनको यहाँ पर। काफ़ी लंबा नज़रिया है सर, क्या सलाह रहेगी? हालांकि शेयर की बात करें तो उस तरह का रिटर्न नहीं देखने को मिला है इस पूरे साल के अंदर, अंडर परफॉर्म किया है पूरी तरीके से मार्केट को। आपकी राय क्या होगी?
तो देखिए, पहली बात तो विपुल देखो, जब आप ऐसा महंगा शेयर 40,000 शेयर रुपए का शेयर लेते हो, तभी अनलेस कंपनी में कोई बड़ी अर्निंग्स ग्रोथ आती है तब तक ऐसे शेयर्स में निवेश करने का कुछ मतलब नहीं होता। इन्होंने 2 शेयर खरीदे हैं। मैं समझता हूं कि देखिए कंपनी तो बहुत बढ़िया है, अगले 2-3 साल में अच्छा पैसा देगी, लेकिन इतने बड़े बेस पे आपको अगर 10% या 20% भी कमाना है तो वो बड़ी मुश्किल वाली बात होती है। तो इसीलिए ऐसे शेयर आपको चुनने चाहिए जहां पे बेस वैल्यू भी कम है। जैसे कि मैंने आपको कहा कि IDFC first bank 100 रुपए के नीचे है, फेडरल बैंक है, उसके बाद अगर आपको ऑटो कंपोनेंट सेक्टर में सुंदरम फास्टनर्स है, तो ऐसी कंपनीज में पैसा बनाने का रिस्क रिवॉर्ड ज्यादा है क्योंकि बेस वैल्यू कम है। तो ये आपको ध्यान में रखना चाहिए कि क्वांटिटी भी आपकी ज्यादा होनी चाहिए और प्राइस रिवॉर्ड भी आपके फेवर में होना चाहिए। तो हनीवेल अगर ये रखना चाहे तो 2-3 साल रख सकते हैं, लेकिन इसमें कोई बड़ी अपसाइड आएगी ऐसा लगता नहीं है क्योंकि ऑलरेडी बेस वैल्यू काफी बड़ी
चलिए इस बीच जो है आगे बढ़ते हैं और अगले दर्शक का प्रश्न लेते हैं। सैयद बुराहुद्दीन हकीम जी का प्रश्न आया है और ये कह रहे हैं विपुल सर, पॉलीकैब के शेयर इन्होंने लिए हुए हैं 2553 के प्राइस पर, क्या लॉन्ग टर्म रखूं या फिर प्रॉफिट बुक करूं? पॉलीकैब पे कल परसों में कोई खबर भी थी और इसके चलते एक जो है मोमेंटम बनता हुआ पॉलीकैब के शेयर में दिखाई दिया था। अभी जो है 5258 के आसपास चल रहा है सर, और इनकी खरीद जो है वो 2553 की है, तो ऑलमोस्ट इनके पैसे तो डबल हो चुके हैं और शानदार मूव जो है चार्ट्स पे देखने को मिल रहा है। काफ़ी तेज़ी के साथ ऊपर गया है और पिछले अगर हम 6 महीने की बात करें 78-80% के आसपास का रिटर्न यहाँ पर आते हुए दिखाई दिया है। एक साल में ऑलमोस्ट डबल हो गया है। अभी क्या प्रॉफिट बुक करना चाहिए या फिर कह रहे हैं कि होल्ड करके रखें अभी सर?
है। मेरे ख्याल से देखिए 50% प्रॉफिट बुक करे, बैलेंस क्वांटिटी होल्ड करे, क्योंकि वायर ऑन केबल्स में पॉलीकैब एक बहुत वेल एस्टेब्लिश्ड प्लेयर है, आने वाले साल के लिए भी अच्छे नंबर्स आएंगे। बट जिस प्रकार से इन्होंने एंट्री की है और जिस प्रकार से पैसा बना है, मेरे ख्याल से थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग तो उनको करना चाहिए, बैलेंस क्वांटिटी होल्ड करे।
चलिए इस बीच करण पांडे जी का एक प्रश्न आया है, डिस्कस कर लेते हैं। कह रहे हैं कि सर मैं सेल में निवेश करना चाहता हूं, क्या अभी सही समय है? सर स्टील और ख़ासतौर से मेटल पैक को लेकर के आपका व्यू क्या है? काफ़ी थकाया सर इस पूरे उस सेक्टर ने, ख़ासतौर से वो चाहे रशिया यूक्रेन युद्ध की वजह हो, फिर कभी चाइना में डिमांड घटने की वजह हो। अब क्या मौका बन रहा है, क्या आपको लग रहा है कि अब बाइंग की जा सकती है? और मेटल पैक में आपका पसंदीदा शेयर कौन सा होगा? और ये फिलहाल सेल के ऊपर इनका सवाल है।
नहीं, मुझे लग रहा है कि देखिए मेटल पैक में अगर हम करंट शॉर्ट टर्म व्यू ले तो मुझे लग रहा है कि सेकंड तिमाही कोई बड़ी तेजी वाला क्वार्टर नहीं रहेगा। काफी कंपनीज के नंबर अगर आप देखोगे तो अभी भी म्यूटेड रहेगा, क्योंकि देखिए ग्लोबल प्राइसेस अभी भी काफी नरम है, चाइना अभी भी मेटल मार्केट में उतरा नहीं है। तो मेरे ख्याल से अगर आपका नजरिया लॉन्गर टर्म है तो हिंडाल्को एक अच्छा विकल्प हो सकता है, जहां पे आपको 1.5-2 साल का नजरिया अगर आप लेते हो तो ऐसे शेयर में आपको पैसा अच्छा बनेगा। सेल में मुझे लग रहा है कि ऊपरी लेवल पे अगर आपको एग्जिट मिलता है तो यहाँ से निकल जाइए, क्योंकि सेकंड क्वार्टर रिजल्ट्स इतने कुछ खास आने की उम्मीद नहीं।
है।
चलिए, तो इस बीच ये आपके लिए राय निकल करके आती हुई, और इस बीच आदित्य का सवाल ले लेते हैं। आदित्य कह रहे हैं कि सर IRCTC पे टारगेट बता दीजिए। IRCTC हो, IRFC हो, सर इन सब में काफ़ी अच्छी तेज़ी ऑलरेडी आ चुकी है। ये इन्होंने ये तो नहीं लिखा है कि किस भाव पे इन्होंने ख़रीदे हुए हैं या ख़रीदना चाहते हैं, लेकिन जैसा इन्होंने प्रश्न भेजा है उससे लग रहा है कि ये लक्ष्य जानना चाह रहे हैं, तो इसका मतलब इनके पास जो है पहले से शेयर होंगे। अभी IRCTC को लेकर के आपकी सलाह क्या रहेगी, क्योंकि इस पूरे रेलवे पैक के अंदर अगर हम देखें तो एक IRCTC है जहां पर कि उस तरह का मोमेंटम देखने को नहीं मिला है जैसा कि बाकी रेलवे शेयरों के अंदर देखने को मिला है। आज ज़रूर तेज़ी है, करीब 2-3% के आसपास की रैली देखने को मिल रही है। यहाँ पे क्या लक्ष्य देखने को मिल सकते हैं सर?
देखिए, मुझे लग रहा है कि IRCTC भी एक प्लेटफॉर्म बिजनेस है और मुझे लग रहा है कि नजरिया अगर आपका साल डेढ़ साल का है तो 850-900 रुपया पॉसिबल है। बट यहाँ पे टाइम यहाँ पे थोड़ा सा लंबा इन्वेस्टर को गुजारना चाहिए, क्योंकि उसी के बाद आपको एक अच्छी अपसाइड मिलेगी।